साथियों, क्या आप भी उनमें से एक हैं जो डरे हुए हैं, भयभीत हैं बुरी तरह से, क्योंकि आपके घर में बना हुआ है टॉयलेट ईशान कोण में, नॉर्थ ईस्ट में, पूर्वोत्तर में, और वहम आपको खा रहा है क्योंकि आपने ऐसे वीडियो देख ली हैं, ऐसी बातें सुन ली हैं जिससे आपके मन में ज़बरदस्त टेंशन हो रही है। क्यों? क्योंकि आपका टॉयलेट बना है ईशान कोण में। टेंशन की बात नहीं, कैसे दूर करेंगे इस टेंशन को और कैसे इस वास्तु के बड़े महादोष को आप हटाएंगे अपने घर से। छोटी सी रेमेडी जानना चाहते हैं तो चलिए इस वीडियो पर आखिर तक, ये वीडियो मैं आप ही के लिए बना रहा हूं।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया Dr Anand Bhardwaj.
साथियों, क्या हुआ? आज तो आपने लेबर बुला रखी थी तोड़ने के लिए, आपने तोड़ना था अपने घर का नॉर्थ ईस्ट का ईशान कोण का टॉयलेट, और आपने देख ली मेरे वीडियो, जाग गए यहीं से आप। तोड़ना नहीं है, थोड़ा वेट कर लो, मेरी वीडियो देख लेना। तोड़ने का शौक है तो तोड़ते रहो, जिंदगी बड़ी तोड़ने के लिए। मैं कभी तोड़वाता नहीं हूं, क्योंकि छोटी छोटी रेमेडी वास्तु में बहुत बड़ा काम कर जाती है। आइए, अगर आपका टॉयलेट बना है ईशान कोण में, नॉर्थ ईस्ट में, जहां पर बनना चाहिए था आपका पूजा स्थान, जो गॉड का स्थान था, अगर वहां पर आपका बन गया है टॉयलेट और आपके मन में हो रही है टेंशन, तो आज आपकी टेंशन को 100% दूर करने वाला हूं। अगले कुछ मिनट आपकी लाइफ के बहुत कीमती होने वाले हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj. आपने पहचान लिया होगा, आपके लिए लाया हूं एक खास चीज़ जो आपकी टेंशन को दूर करेगी। जी हां, आज हम बात करने वाले हैं, आप देख रहे हैं ईशान कोण नॉर्थ ईस्ट पूर्वोत्तर, जो कि गॉड का स्थान होता है, जहां पर होना चाहिए पूजा स्थान, वहां पर आपका गलती से बन गया है टॉयलेट। गलती इसलिए कह रहा हूं मैं क्योंकि वास्तव में जितने भी हमें, हमें दोष मिलते हैं वो सबके सब अनजाने में होते हैं, जानबूझ के नहीं किए होते। आपको पता नहीं था वास्तव होता क्या है। कुछ दिन से आपने मेरे वीडियो देखने शुरू की और आपको पता चला कि ये भी दोष होता है, लेकिन आज उस दोष को ठीक करने का तरीका, आसान तरीका, आप देख रहे हैं टॉयलेट बहुत बार, ये टॉयलेट है, वॉशरूम है, जहां पर लेटरिन की सीट लगी होती है। टॉयलेट में बहुत बार पानी के हाथ धोने के होते हैं, नहाने के भी होते हैं, ये सब इसको बोलते हैं वॉशरूम या टॉयलेट, लेटरिन भी बोल देते हैं। अब देखिए कैसे ठीक करेंगे, इसकी आसान रेमेडी आज मैं आपसे शेयर करने वाला हूं। देखिए, सबसे पहले हो सकता है कि आपका घर बिल्कुल सीधी सीधे दिशाओं पर हो, यानी आपका घर जो है वो कुछ इस तरह से बना हुआ हो जिसमें कि सभी दिशाएं सीधी हैं, तब टॉयलेट कहाँ हो सकता है आपके घर में? तब आपका टॉयलेट हो सकता है बाई चांस उत्तर में हो सकता है, यहाँ हो सकता है, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक कहीं भी आपके घर में टॉयलेट हो सकता है, यहाँ तक कि सेंटर के आसपास भी हो सकता है। ये सब जगह है, ये सब की सब जगह है आपके वॉशरूम की, जिसे हम कहते हैं टॉयलेट। कैसे बना हो सकता है देखिए, टॉयलेट जो है आपके घर में हो सकता है कि टॉयलेट हो सकता है आपके घर में बना हुआ हो उत्तर दिशा में, ये हो सकता है उत्तर उत्तर पूर्व में, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में हो सकता है, नॉर्थ ईस्ट में हो सकता है और ईस्ट में हो सकता है। ये वो दिशाएं हैं जिनको कि टॉयलेट के लिए यानी वॉशरूम के लिए वास्तुशास्त्र में बहुत ज़्यादा नेगेटिव की कैटेगरी में रखा जाता है। अब ये जो नेगेटिव टॉयलेट होते हैं इनको कैसे दूर करेंगे, कैसे हटाएंगे? मैंने आपको आपको बोला था कि ये जो टॉयलेट है आपका वॉशरूम है, इसकी लोकेशन देखिए, यहाँ तो इधर तो ठीक हो जाएगा, उसके बाद में यहाँ देखिए ये सब के सब नेगेटिव जगह जहाँ पर कि लैट्रिन बनी हुई है, टॉयलेट बनी हुई है, और लोगों ने आपसे कह दिया तोड़ दो इसको, कोई इलाज ही नहीं है। कैसे वास्तु की रेमेडी काम करती है, इस पर मेरे वीडियो बनेगी। ये ये रेमेडी आती कहाँ से है, कौन बनाता है, कैसे इस पर रिसर्च होती है, मैं तो करता करवाता रहता हूँ, बहुत रिसर्च करता हूँ, आपको बताऊंगा मैं ये रिसर्च आती कैसे है और कैसे चीज़ें काम कर जाती हैं। इसका बहुत ज़्यादा सॉलिड मेरे पास प्रूफ है और मैं आपको दिखाऊंगा। अब देखिए इस टॉयलेट को हमें ठीक करना है। जो भी टॉयलेट हमारी बनी हुई है, आपने देखा ये पूरी की पूरी जो वॉशरूम, पूरा जो वॉशरूम है हमारा, ये बना हुआ है हमारा नॉर्थ ईस्ट में। ये देखिए, जब नॉर्थ ईस्ट में आपका टॉयलेट बना हुआ है और आपको दे रहा है वो टेंशन, क्या करेंगे इस टॉयलेट को ठीक करने के लिए? बड़े आसान तरीके बता रहा हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि ऐसा जो वॉशरूम होता है, ऐसे वॉशरूम में आपने सबसे पहले ध्यान करना है कि इसमें आपने जब भी इसकी धुलाई करते हैं, पोछा लगाते हैं, थोड़ा सा सी सॉल्ट जो कच्चा नमक होता है वो थोड़ा पानी में डाल लो और उससे पोछा लगाओ, पहली बात। दूसरी बात, जो सीट होती है लैट्रिन की, जो टॉयलेट की सीट होती है, उसमें भी थोड़ा सा नमक पानी मिला करके, वो वाला नमक मिला के, समुद्री नमक, और उसको वॉश कर दें, धो दें। इसके साथ साथ कुछ रेमेडी और भी हैं। आप ये कर सकते हैं कि आप जो है थोड़ा सा ले लें सी सॉल्ट, सी सॉल्ट ले लें और उसको जो है सी सॉल्ट को अपने वॉशरूम में जहाँ पे जगह मिलती है, कहीं भी जहाँ जगह मिलती है, चाहे तो आप इसको रख सकते हैं अपने, जैसे आपके पास में है ये काउंटर हो सकता है, कोई कॉर्नर में रख सकते हैं इसको लगा के आप, जहाँ पर कि गीला ना हो जाए, रोशनदान में रख सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं जहाँ जगह मिलती है। ऊपर नीचे मत रखना, नीचे रखने से क्या होता है कि नीचे रखने से फिर ये बहुत बार गीला हो जाता है, गीला होने के बाद में भी समस्या हो जाती है। तो इसको आपने ऐसे करना है। नंबर वन, आपको बताया कि आपने सी सॉल्ट रखना है जहाँ पर आपको जगह मिलती है। तो मैंने पहला आपको तरीका बताया सी सॉल्ट, जिसे कहते हैं हम लोग, जिसे हम कहते हैं समुद्री नमक, सी सॉल्ट। ये इसका बहुत आसान तरीका है, सी सॉल्ट, समुद्री नमक। ये आपको आराम से मिल जाएगा, ये आपको आराम से मिल जाएगा समुद्री नमक, ऑनलाइन मिल जाएगा और आपको जो है आपके आसपास जहाँ से आटा दाल आते हैं वहाँ से मिल जाएगा। बहुत बड़ी बात नहीं है। ये जो ये कौन सा नमक होता है? सबसे सस्ती चीज़ दुनिया की, बहुत सस्ता। इसको आमतौर पर यूज़ करते हैं वो जो बिजली की अर्थिंग करते हैं, अर्थिंग में डाला जाता है इसको, जो डीप अर्थिंग होती है, नंबर वन। नंबर टू, जो आइसक्रीम जमाते हैं, आइसक्रीम मशीन जो होती है उसमें जमाने के लिए ये नमक काम में आता है। और आजकल आपके घर में हो सकता है कि सॉफ्टनिंग प्लांट हो, जो वाटर सॉफ्टनिंग प्लांट होता है जो पानी को सॉफ्ट करता है, वहाँ पर भी इसको रिचार्ज करने के लिए इसी सॉल्ट को यूज़ करते हैं। सॉल्ट बहुत सस्ता, कट्टे मिलते हैं इसके दस किलो के, बीस किलो के, पच्चीस किलो के। एक ये सी सॉल्ट जो है, देखिए कुछ तो रेमेडी हमने आपकी यहाँ पर हमने सी सॉल्ट से पूछा लगाया, सेकंड हमने किया यहाँ पर सी सॉल्ट यहाँ पे रखा। एक और रिजल्ट मेरे सामने जो आए, डेटा मेरे सामने आए, जिस पर मैंने एक्सपेरिमेंट काफ़ी लंबे समय से कर रहा था और प्रैक्टिकली जब देखा कि कितना एनर्जी वाइब्रेशंस में ज़बरदस्त चेंज आता है, वो एक चीज़ और है जो कि मैं आज आपसे साझा करने वाला हूँ। ये देखिए, ये क्या है, टम्बल्स हैं, ब्लू कलर के टम्बल्स। ये छोटे छोटे जैसे क्रिस्टल होते हैं ऐसे ही पत्थर होते हैं, छोटे छोटे होते हैं, आमतौर पे शो के लिए यूज़ करते हैं। पहले नहीं मिला करते थे, बहुत महंगे थे, अब ये भी सस्ते होते जा रहे हैं। इनको भी आप अपने टॉयलेट में रखेंगे। देखिए ये क्या है कि ये वो इसको कहते हैं हम, ये जो है टम्बल्स होते हैं, इसमें एक्वामेरिन भी होता है। ये पानी के यानी वाटर एलिमेंट के इंडिकेटर होते हैं। अगर हम इस दिशा में जिस कोण के अंदर टॉयलेट बना हुआ है, अगर हम टॉयलेट की नेगेटिविटी ख़त्म कर देते हैं और वहाँ पर जो है कोई पॉजिटिव ऐसी चीज़ वहाँ पर क्रिएट कर देते हैं जो वहाँ पर बेनिफिट देती है, तो साथियों ये चीज़ बहुत काम आएगी। ये जो टम्बल्स हैं थोड़े से ले लें, आधा kilo, half kilo, half K G बहुत है, एक किलो ले लें, बहुत सस्ते मिलते हैं। और इनको जो है लेने के बाद में आप अपने टॉयलेट के अंदर हो सके तो ईशान कोण के आसपास, जैसे मैंने जाकर ईशान कोण में रखा है, इसको वहाँ पर प्लेस करें किसी भी शीशे के बाउल में। आप देखिए, फिर से देखिए इसकी कैसे देखने में कैसे लगते हैं, ये कुछ ऐसे लगते हैं। नेट पर, इंटरनेट पे आपको आराम आराम से मिल जाएंगे। ये इसका सेकंड तरीका है। इसके साथ साथ इसको बोलते हैं हम टम्बल्स। टम्बल्स का मतलब हो गया आ, पत्थर इसको बोलते हैं। ये होते हैं T U M B L E S, ठीक है। टम्बल स्टोन भी इसको बोल देते हैं। और ये क्रिस्टल की एक फॉर्म होती है, टम्बल।
ये आपको मिल जाएंगे। ये 500 ग्राम बहुत हैं, हाफ के जी बहुत हैं, ये रखेंगे। और इसके साथ साथ देखो, ध्यान करना, जब भी वॉशरूम को यूज़ करते हैं उस वॉशरूम में सबसे पहले तो ध्यान करना कि अगर आप इसको एज टॉयलेट यूज़ कर, नहाने के लिए यूज़ कर रहे हैं कोई समस्या नहीं है, कितना भी नहाए ईशान कोण में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसको यूज़ करते हैं टॉयलेट के लिए तो जब भी इसको यूज़ करेंगे, देखिए उसके बाद जैसे ढक्कन ढका हुआ है इसको ढक देना है, डबल फ्लश कर देना है। पहले फ्लश किया, हैंड वॉश किए, ब्रश किया, फिर से फ्लश कर दिया, गंदगी यहाँ से दूर चलेगी, सीट आपकी बिल्कुल साफ हो गई। फर्श को आपने अच्छी तरह से वॉश किया हुआ है, वहाँ पर आपने नमक का पोछा लगाया और साथ साथ जो है जब इससे बाहर निकलेंगे, जब यूज़ करेंगे तो एग्जॉस्ट फैन जरूर चला लेना इसका। एग्जॉस्ट फैन चलाने से वहाँ पे जो नेगेटिविटी क्रिएट होती है, जो हवा गंदी होती है, वो बाहर निकलती है। और दरवाज़ा हमेशा रखना इसका टॉयलेट का बंद, वॉशरूम का ढक्कन ढका रहे, सफाई ज़्यादा रखें। तो आप ये माने कि इसकी लगभग ऑलमोस्ट मान के चलिए हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा रेमेडी हो जाती है। और इसमें अगर छोटा सा एक छोटा सा पीस अगर इसमें आप नींबू का रख लें काट के, जैसे नींबू होता है हमारे घर में, उसके चार पीस करके वो कहीं पर रख दें किसी सोप केस में, किसी भी छोटी सी चीज़ के अंदर, तो वो भी वहाँ पर पॉजिटिविटी क्रिएट करती है। बहुत आसान तरीका होता है। और एक बात ध्यान कर लेना सबसे बड़ी, हम क्या करते हैं वास्तु की जो रेमेडीज़ होती हैं उसमें कैसे काम करती हैं, थोड़ा सा आपको हिंट देता हूं। हम क्या करते हैं, एक एलिमेंट या एक नेगेटिविटी को वहां से हटा देते हैं और उस दिशा के एलिमेंट को वहां पर एस्टेब्लिश कर देते हैं। इसलिए आप ये भी कर सकते हैं, अच्छा रहेगा कि अगर ईशान कोण में आपका टॉयलेट बना हुआ है, ये सब रेमेडी करने के साथ साथ हो सके तो एक दो बाल्टी पानी भर के वहाँ पर हमेशा रखो, काम भी आता रहेगा नहाने के लिए, आपके यूज़ के लिए। दूसरी बात, कभी भी भूल कर ईशान कोण का जो टॉयलेट बनता है, वॉशरूम बनता है, वहाँ पर आपको रेड कलर यूज़ नहीं करना, ब्राउन से भी बचना है, ये दो कलर यूज़ नहीं करने। हम क्या कर रहे हैं, हम वहाँ की नेगेटिविटी हटा के हटा के वहाँ पर जो वाटर एलिमेंट है, ईशान कोण का जो एलिमेंट बनता है, उसको वहाँ पर एस्टेब्लिश कर रहे हैं, नेगेटिविटी वहाँ से फिल्टर कर रहे हैं। और हाँ, चलते चलते बता दूँ एक बात आपको, ये वो शौचालय नहीं है जो अब से दस बीस तीस साल पहले हुआ करते थे, बहुत गंदे होते थे, सड़े हुए हुआ करते थे। याद करिए उस टाइम पर ये जो टॉयलेट है, वॉशरूम है, आपको बताएं कि ऐसा पता चलता है कि बहुत बार जो है कुछ ऐसे भी करते हैं, करना तो नहीं चाहिए, लोग अपने साथ में मोबाइल ले आते हैं, वहीं पर अपना व्हाट्सअप चेक करना शुरू कर देते हैं, वहीं पर मेल चेक कर लेते हैं। और बहुत बार तो ये भी कहते हैं मुझे क्लाइंट के सर मेरा बेटा वहाँ पर अपना लैपटॉप ले आता है। तो ये टॉयलेट उस कैटेगरी के नहीं हैं जिनको हम शौचालय कहते थे, और शौचालय जो बहुत गंदे हुआ करते थे। सबसे बड़ी बात, नेगेटिविटी यहाँ पर वैसे ही बहुत कम होती है, और जो थोड़ी बहुत होती है उसको आपने दूर किया Dr Anand Bhardwaj जी के फार्मूले से। अगर आप मेरे इन फार्मूलों को अपनाते हैं तो आपको याद रखना, आपको टॉयलेट तोड़ना नहीं है। ये देखिए कितने बड़े एरिया में अगर बना है वॉशरूम, तो ये छोटी सी रेमेडी है, टम्बल से करेंगे, नमक से करेंगे, और ये छोटे छोटे इलाज और आपके घर के अंदर जो टॉयलेट की वजह से समस्याएं आपको आ रही हैं, नॉर्थ ईस्ट में ईशान कोण की वजह से आ रही हैं, हेल्थ प्रॉब्लम आ रही है, वेल्थ प्रॉब्लम आती है, बच्चों की स्टडी, एजुकेशन, विकास सब रुक जाते हैं, वहाँ पर आपको बहुत जल्दी महीने, दो महीने, चार महीने में आपको एक परिवर्तन महसूस होगा। यही है रेमेडी का कमाल। अगला वीडियो फिर आपसे शेयर करेंगे, एक नया टॉपिक लेकर आएंगे और सब रेमेडी के बारे में आजकल हम बात कर रहे हैं। अगला टॉपिक भी रेमेडी के बारे में होगा। चलते रहिए, मेरे वीडियोस देखते रहिए एक के बाद एक, और खूब सारी रेमेडी इकट्ठी करो, घर को तोड़ना नहीं, फोड़ना नहीं। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करता हूँ, तब तक के लिए इजाज़त दें, फिर से मिलेंगे। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।